कि आने वाले कुछ ही दिन में लोग सबाचुनाव की घोशना होने वाली है और अप्रेल और में में हमारा ये महान देश इसके मत्नाता आने वाले पांच साल तक इस देश का सासन किस पार्टी के साथ होगा किस व्यक्ति के पास होगा इसका नेड़ाय करने वाले हैं फैसला करने वाले हैं और वो जो फैसला करने वाले हैं उसमें आप सभी का बहुत महत्वपूर्ण रोल है बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहने वाला है इस जमाने के चुनाओं में जितना महत्वप गरगर गुमकर प्रचार करने वाले कारेकरता का है इतना ही महत्वप सोश्यल मीडिया के माध्यम से गरगर संदेश पहुचाने वाले कारेकरता मित्रो देश की जन्ता ने एक प्रकार से तई कर लिया है मैं करीब करीब देश के सभी राज्यों से होकर यहां आया हूँ जिस जिस कौने में गया, जिस जिस हिस्से में गया, जिस मत छेत्र के अंदर गया, हर जगे देश की जनता नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाना थे युआओं के बीच में जाते हैं, मोदी मोदी के नारे लगते हैं, मैलाओं के बीच में जाते हैं, मोदी मोदी के नारे लगते हैं, घरीबों के बीच में जाते हैं, मोदी मोदी के नारे लगते हैं, किसानों के बीच में जाते हैं, मोदी मोदी के नारे लगते हैं मगर मैं आज आप सभी को मिलने के लिए आप से बात करने के लिए इसलिए आया हूँ के चुनाओ तेलंगाना में भारतिय जनता पार्टी को और मजबूत करकर 12 से ज्यादा सिटे भारतिय जनता पार्टी की जिताने का चुनाओ हम सब 400 पार का लक्स तो याद रखे 400 पार का लक्स सिद्ध करना ही है परंतु ये 400 में बारा कमल यहां से दिल्ली भेजने का काम तेलन गाना की जन्दा भाई और बेनों ये 10 साल के अंदर नरेंद्र मोदी जी ने देश को रात नितिक स्तीरता देने का काम किया है आया गया राम की पोलिटिक्स को समाप्त करकर एक छत्र नेत्रतों में पूर्ण बहुमत वाली 10 साल तक सरकार नरेंद्र मोदी जी ने चलाई है नरेंद्र मोदी जी ने 10 साल में ब्रश्टाचार मुक्त सासन दिया है मैं बात में बात करूँगा टी आरेस और कॉंग्रेस की लाको करोडों रूपय के गपले गोटाले प्रश्टाचार इनके सामने आरोप हुए नरेंद्र मोदी जी पर 25 पैसे का आरोप हमारे विरोधी भी नहीं लगा से नरेंद्र मोदी ने जनकल्यान की नित्यो वारा सासन दिया है नरेंद्र मोदी जी ने देश को सम्रूद बनाने का काम किया है नरेंद्र मोदी जी ने देश को सुरक्शीत बनाने का काम किया है अब जब साषन में आए 11 नमबर की अर्थवेवस्ता थे आज भीर से चुनाओं में जा रहे है 11 नमबर से 15 नमबर की अर्थवेवस्ता भारत बन गया है और मैं आपको मोदी गैरेंटी बताने आया हूँ मोदी जी का गैरेंटी है तीसरी बार मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाओ दुनिया में तीसरे नंबर का एकोनोमी हम बढ़ गाए मोदी जी ने सबसे तेज बढ़ती हुई एकोनोमी देने का काम किया है और मोदी जी ने 60 करोड गरीबों को गरीबी का पूरा दुख बोगने वाले लोगों को जीवन स्तर को उठाने का काम किया है आज भारत स्मार्ट डेटा कंजम्शन में दूनिया में नंबर वन है फिन टेक में नंबर वन है मोबाइल मैनुफेक्चर्ण में नंबर दो है तीसरा बड़ा एवियेशन मार्केट है तीसरा बड़ा ओटो मार्केट है और चंद्रमा के धक्सीन धुरू पर पहुंचने वाल भारत पहला देश है एक गवरो मोदी जी में मोदी जी के दस साल कि सारे वादों के समाप्ति के दस साल मैं आपको बताना चाहता हूं मैं पार्टी का द्यक्सता 2019 में हम मैनिफेश्टों रिलीस कर रहे थे संकल पत्र गोसीत कर रहे थे उस वक पत्रकार भूखते थे पहला पेज तो ऐसा है जो कभी भी पूरा नहीं हो मैं भी निरूत्तर था, पहले पेज में क्या था? क्या था हमारे संकल पत्र के पहले पेज में? पहले पेज में था अयोध्या में भव्य राम मंदिर हम बनाएंगे 500 साल से पूरे देश के सभी स्रग्दालू चाहते जे कि अयोध्या में भव्य राम मंदिर हो और राम लल्ला सनमान के साथ अपने मंदिर के अंदर विराजमान एक कॉंग्रेस पार्टी एक कॉंग्रेस पार्टी सत्तर साल तक राम मंदिर के मुद्दे को अटकाती रही बटकाती रही लटकाती रही अरे आपने तो बनाया नहीं मंदिर मोदी जी ने बनाया प्राण प्रतिष्टा थी आपको निमंत्रन दिया आप उपस्तित भी नहीं रहे वोट बैंक की लालत से आपने राम जन्वुमी के प्राण प्रतिष्टा का बहिस्कार किया मित्रो दूसरा वादा क्या था कस्वीर से हम धारा 370 को समाप्थ कर देंगे आज मैं कहना चाहता हूं 70-70 साल से कॉंग्रेस पार्टी ये धारा 370 को लेकर चल दी थी नरेंद्र मोदी जीने 5 अगस 2019 को धारा 370 को एक जटके में समाप्थ युवा मित्रो मुझे बताओ एक कस्वीर जो है हमारा है या नहीं है अरे जोर से बोलो है या नहीं है दारा 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी एक कॉंग्रेस पार्टी दुरूश्ट्री करण की रादनितिक के करण दारा 370 हटाती नहीं थी मोदी जी ने एक जटके में दारा 370 को समाव हमने तीसरा वादा किया था त्रिपल तलाग को हम समाव्ट कर देंगे किसी की हिम्मत नहीं थी लाको करोडो मुसलिम माताओ बेहनों के साथ अन्याय होता था मुसलिम की बात करने वाले माइनोरिटी की बात करने वाले मुसलिम माताओ की आवाद नहीं सुनते थे मोदी जी ने त्रिपल तलाग को समाव्ट कर दिया और देश में सभी को अधिकार मिला मोदी जी ने कहा था कि हम महिलाओ को 33% आरक्षन देंगे कॉंग्रेस पार्टी सालों तक सत्ता पर रही परंटु उनको 33% आरक्षन रिजर्वेशन नहीं मिला मोदी जी ने विधान सबाव और लोक सबाव में मातुरु सक्ति को 33% रिजर्वेशन देकर मातुरु सक्ति का सनमान करने का काम और अभी अभी कल ही हमने कहा था हम हमने कहा था हम CAA लाएंगे कॉंग्रेस पार्टी CAA का विरोध करती थी आजादी के वक्ष से कॉंग्रेस पार्टी और हमारे समविधान निर्माताओं का वादा था कि बंगलादेश अभगानिस्तान और पाकिस्तान से जो सरनार्थी आएंगे जो वहां की प्रताडना जेल कराएंगे उसको हम नागरिकता देंगे मगर तुरुष्टी करण की वाट बैंक की रादनिती के कारण कॉंग्रेस पार्टी इसका विरोध करती थी लाखो करोडों लोग पाकिस्तान से और बंगलादेश से अपना धर्म बचाने के लिए अपना सन्मान बचाने के लिए इस देश में आये उनको नागरिकता नहीं मिलती थी अपने ही देश में वो नागरिकता के बगएर अपमानित होते थे नरेंदर मोदी जी ने Хिंदू बहुत जयन इस सारे सीख इस सारे लोगों को नागरिकता दे कर उनका सन्मान करने का काम नरेंद्र मोदे जीन ने किया भाइव और ब weaknesses सरनार्थियों को सनमान जनक जीवन देने का काम किया है उनकी संस्कूति उनकी भासा उनका धर्म उनके परिवार की महिलाओं का सनमान उसका रक्षा करने का काम किया है और आज से या कल से ये डेस में आया हुआ हारेक सर्णार्थी मेरे और आपके जितना ही अधिकारी है इस देश पर ये अधिकार हमने को दिया जाए ककोंग्रेस ने इसका भी विरोद किया है मितनों दस साल में हमने कई सारे रिफोर्म किये हैं और मैं आज आपको बताना चाहता हूं दस साल पहले में जब यूपी का इंचार था 2014 में सोस्यल मीडिया की ही मीट इतनी बड़ी तो उस वक्त होती नहीं थी आगरे में छोटा सा हॉल था 300 सोस्यल मीडिया वोलेंटियर से सारे लोग कहते थे हमारे लिए फोन बड़ा महगा पड़ता है और डेटा का रेट भी बहुत ज्यादा है इसलिए हम सोस्यल मीडिया पर ज्यादा काम नहीं कर सकते आज मैं आप सभी मेरे साइबर युद्धाओं को कहना चाहता हूं आपके हाथ में आज मेरिक इन इंडिया का फोन है और सबसे सस्ते डाटा के साथ आप इंडिया की सकसे स्टोरी को दुनिया भर में पहुचा रहे हो ये डिजिटल क्रांटी नरेंद्र मोधी जी ने लाई मित्रो आज तेलंगाना की जनता ने फैसला एक प्रकार से तीन पार्टियों के सामने भाज़पा का चुनाओ कॉंगरेस पार्टी, टी आरेस और मजलिस मगर मैं कहता हूं ये तीनों पार्टियों का एजंडा एक ही ही मेरी बाध्यान से सुनना तीन पार्टियों के सामने तेलंगाना की जनता को भारतिय जनता पार्टी को और मोधी जी को चुना है एक कॉंगरेस पार्टी, दो टी आरेस, तीसरा मजलिस परंटु पार्टी कहने को तीन है मगर एजंडा एक ही है, एक कॉंगरेस और टी आरेस मजलिस के एजंडे पर चलते है मजलिस का एजंडा लागू करने है मुझे भाई और बेनों बताओ, हैदराबाद स्टापना दिन मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए जोर से बोलिये मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए ये मुसलिम रिजर्वेशन हटना चाहिए या नहीं हटना चाहिए जोर से बोलो उटना चाहिए या नहीं उटना चाहिए क्या कॉंग्रेस हटा सकती है TRS हटा सकती है मजली सटाना चाहती है ये तीनो एक दुसरे के चट्टे बट्टे है ये तीनो बाटिया एक है सिर्फ एजंडे में नई तीनो पार्टिया परिवारवादी पार्टिया, कॉंग्रेस पार्टी, चार पिडी से जवालाल नेरू, इंदिरा गांदी, राजीव गांदी, सोनिया गांदी और राहूल गांदी, यहाँ केसी यार और केटी यार, और यहाँ पर भी मदलीज में भी चार तो आ गए हैं, न जाने कितने आएं के सारी परिवारवादी पार्टियां हैं, यह पार्टियां तिलंगाना का भला नहीं कर से लिए, यह पार्टियां एक ही एजंडे पे चलती हैं, यह तीनों पार्टियां परिवारवादी पार्टियां हैं, और यह तीनों पार्टियां भ्रष्टाचारी पार्टियां हैं, अथा प्रष्टाचार करने वाली पार्टी ऐ आई और वेनो अभी यहाँ पर कॉंग्रेस की सरकार है मैं कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री को कहने आया हूँ भाईया ज़रा आपकी पार्टी के गुटाले को मैं लिष्ट देता हूँ तूम ज़रा तेलंगाना की जनता को का किया, हीमाचल की से विक रिका किया, आइनेक्स मीडिया का किया, एर सेल का किया, « Rs. यां कृटा गोचर ला हुआ, जम्मु कस्मिर क्रिकेट एसोसेशन का गोठा रहा हुआ, एमरायर डिल का गोटाला हुआ, आगस्ता वेस्टलेंड का हुआ, सबमरीन का गोटाला हुआ, बॉफोर्स गोटाला हुआ, मारूती गोटाला हुआ, गोटाले की लीश्ट इतनी लंबी है, एक कॉंग्रेस पार्टी ने 12 लाग करोड के घपले गोटाले और फ्रस्टा चार और ये TRS, TRS ने भी तेलकू प्राइड के नाम से सद्दा पर आये और लाखों करोर उपिये का प्रष्टाचार किया, मैं इनकी प्रष्टाचार की लीष्ट मेरे पास है, मगर मैं पता ना नहीं चाहता, ये दोनों पार्टियां, प्रष्टाचारी पार्टियां, मित्रों, ये तेलंगाना का भला नहीं कर सकते, ये दोनों पार्टियां प्रष्टाचारी पार्टियां, और ये दो तीनों पार्टियां तेलंगाना को फिक्सित तेलंगाना नहीं बना सकते, ये तीनों पार्टियां का ये जंडा लग है, परिवार वात के साथ, अपने परिवार का भला करना मुझे बताओ जो अपने बेटों बेटी के लिए रादनीती में है वो तेलंगाना का भला कर सकते हैं क्या जोर से बोलो कर सकते हैं क्या तेलंगाना का भला केवल और केवल नरेंद्र मोधी के नेत्रुतों में भार्तिय जंता पार्टी कर सकते हैं भाई और बेनो मोधी जी देश के सर्वसे घरीब गर्मिक चाय बेचने वाले के बेटे के रुप में जन्म लेकर अग दुन्या के सबसे लोगप्रिय नेता बने हैं मोधी तेईस साल से 23 साल से मैं बड़ो बड़ देख रहा हूँ ये व्यक्ति ने एक भी छुटी नहीं ली है 23 साल से ये व्यक्ति गरिवों के कल्यान का काम करा है और 23 साल से ये व्यक्ति CMB रहा PMB रहा उसके जीवन पर कोई अंगली नहीं उटा सकता ब्रश्टाचार का एक भी आरोग नहीं जिन्होंने अपना पूरा जीवन देश के घरिबों के विकास के लिए समर्पीत किया जिन्होंने पूरा जीवन एक चन का भी विराम करे बगेर भारत माता की सेवा में लगाया एक और वोई है और एक और रहू बाबा है हर तीन महिने में 45 दिन की छुट्टी मनाना मोदी जी ने कहा भई छुट्टी सभी लोग भारत में मनाए मगरे कहा मनाते हैं इटली मनाते हैं रोम बनाते हैं इंग्लेंड जाते हैं अमरीका जाते हैं उनको जड़ा घरमी लगती है भाईयो और बेनों यह जमात कभी भारत का भला नहीं कर सकती यह जमात कभी तिलंगाना का भला नहीं कर सकती और मैं आज यहां आया हूं तब तेलंगाणा के मुख्यमंतरी को पूछने आया हूं, आप जरा बताईए, दस साल आपकी सरकार थी, दस साल में आपने तेलंगाणा के लिए कितना खर्च किया, मित्रों दस साल में संयूक्त अंधरफदेश के लिए सोन्या मनमोहन सरकार ने दो लाग करोड रुप्य का खर्च किया था कितना खर्च किया था? चोर से वोलो कितना? मोदी जी ने अकेले तेलंगाना के लिए दो लाग बयालीस अजार करोड का खर्च किया है एक दुरुष्ट्री से देखे तो तीन गुना खर्च होता है और इसके साथ साथ लगबग लगबग चार लाग करोड से ज़्यादा रोड एरपोर्ट पेट्रोल की लाइने और कई सारे इन्स्टिट्यूट देने का काम नरेंद्रम बोधी जी ने किया है और इतिलंगाना का विकास करने का काम मित्रो इनके पास पास्ट परफॉमंस भी नहीं है इनके पास ट्रेक रेकोर्ड नहीं है इनको पुत्ते हैं कि सतर साल में क्या हुआ क्यूं 60 करोड लोग बैंक एकाउंट के बगर थे जवाब नहीं है इनको पुत्ते हैं 13 करोड मैलाएं क्यूं गैस का सिलिंडर नहीं मिला था उनके पास जवाब नहीं है इनको पुत्ते हैं 14 करोड घरों में सोचा लग क्यूं नहीं था इनके पास जवाब नहीं है, इनको पुत्ते हैं, 14 करोड घरों में जल से नल से जल पिने का पानी क्यूं नहीं था जवाब नहीं देते है, इनको पुत्ते 60 करोड लोगों को मुपत अनाज क्यूं नहीं मिलता था जवाब नहीं है पर मोदी जी ने 10 साल में सारे जवाब दे दिया आज 60 करोड लोगों को बैंक अकाउंट दिया 13 करोड लोगों को गैस का सिलिंडर दिया 14 करोड लोगों को नल से जल दिया 3 करोड लोगों को घर दिया और साट करोड लोगों को प्रती मा प्रती व्यक्ति अनाज फ्री अपकॉष देकर पांच लाग तक का पूरा स्वास्त का खर्चा मोदी जीने फ्री करें आपने देखा होगा राहुल बाबा कॉरोना में भी मजाक उडाते थे कॉरोना में कहते थे कि ये तो मोदी वैक्सिन है इसको मत चुओ मगर मोदी जीने अपिल की पूरी देश ने वैक्सिन ली और आज देश कॉरोना से सुरक्सित बाहर आ गया मित्रो ये मोदी जीने पूरे देश को सुरक्सित नहीं किया पाकिस्तान से आए दिन जब सोनिया मनमहुन की सरकार थी पाकिस्तान से आलिया, मालिया, जमालिया गुज़ाते थे और बम दमाके करते थे और मनमहुन सिंग कुछ नहीं बोलते थे उन्होंने उरी और पुल्वामा में किया इनको मालूम पड़ा कि क्या होने वाला है वो भूल गए कि अब मन मोहन सिंग प्रदान मंत्री नहीं है नरेंद्र मोधी प्रदान मंत्री दसी दिन के अंदर सर्जिकल स्ट्राइक और एस्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुश कर आतंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोधी नरेंद्र मोधी जी ने हमारी देश की सिमाओं को सुरक्सीत करने का काम किया है आतंकवाद और नकसलवाद को समाप्ट करने का काम नरेंद्र मोधी जी दस साल के अंदर मोदी जी ने एक नीव डालने का काम किया जैसा मैंने कहा इनके पास इनका कोई रेकोर्ड नहीं है ट्रेक रेकोर्ड नहीं है इनके पास भविश्य का एजंडा भी नहीं है हमारे पास 10 साल का ट्रेक रोकोर्ड भी है और पचीस साल का भविश्य का एजंडा भी नरेंद्र मोदी जी ने इस देश की 130 करोड की जंताओं को और विशेश कर युवाओं को अहवान किया है कि 15 अगस 2047 को देश की आजादी की जब सताथी मनाई जाएगी उस वक ए देश विश्व गुरू के स्थान पर भारत मादा बैटी होगा हर क्षेत्र के अंदर हर क्षेत्र के अंदर भारत विश्व में सर्व प्रथम होगा बारत आत्म निर्बर होगा भारत पूर्ण विक्सित राष्ट बनेगा ये लक्स लेकर मोदी जी चले हैं एक और इंडी एलाइंस गमडिया गटवंडन और टी आरेस जैसी पार्टियां अपने बेटे बेटियों को आगे बढ़ाने के लिए प्रयास कर रही है दुसरी और मोदी जी के नेत्रुत में भारतिय जनता पार्टी भारत माता को विश्व गुरू के स्थान पर बैठाने के लिए भाई और वेनों आज मैं आया हूँ आप लोगों को अपील करने के लिए मोदी जी ने डेटा का बिल बहुत सस्ता करा है बिल की चिंता मत करिएगा एक जट कम पहनिएगा मगर ए 45 दिन तक मई अन तक सोस्यल मीडिया में नरेंद्र मोदी जी के एजंडा को और नर तिलंगाना के हर युवा के साथ पहुंचाने का काम आपको करना है आज इस सभागार से जाने के बाद हर युवा हर भाई हर बहन एत्ताई करकर जाए 400 पार तो करना ही है मगर ए 400 में 12 तेल्गू कमल तिलंगाना से भी बिलना है मुझे बताओ इस अंकल्प लेकर यहां से जाएंगे अरे यार जोर से बोलो जाएंगे 12 सीट जितने का फैसला करते है जोर से बोल यह करते है मोदी जी को 400 पार कराओगे मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाएंगे तिलंगाना में 12 से ज्यादा भाजपा सांसत जिताएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए उठाइए दोनों हाथ विजय के संकल्प की मुठी बीचिए और प्रचंदावाद से बोलिए बारत मता की जै बारत मता की जै वंदे बातरम जै श्रीराम वी ओर उनिवाद से विल्कॉप